हेलो मैं यह तो अभी तक हमने कहां तक पढ़ लिया था हमने केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ ग्रूप 15 अलिमेंट के बारे में जाने हैं बच्चों के बारे में तो किस तरीके से वे होते हैं इसके कंपांग उसको जानते बच्चों काफी एजी कंसेट से तो देखो यहां पर कंपांग्स ग्रूप 15, सब्संगे के घ्र सिफटन तो आप किसे ऐनसके सी वे से सबसें पर है ने डॉब में, compounds of nitrogen, compounds of nitrogen, nitrogen की compounds में आपको क्या क्या पढ़ना है बेटा देखो, पहला आपको पढ़ना है, compounds of nitrogen, nitrogen की compounds में आपको सबसे पहले क्या पढ़ना है, n2-gase के बारे में, second आपको पढ़ना है बच्चों यहाँ पर, second आपको पढ़ना है, ammonia के बारे में, third आपको पढ़ना है यहा आपको पढ़ना है और उसी के साथ हमको क्या पढ़ना है बच्चों यहां पर हमारा क्या होगा बच्चों सबसे पहले क्या होता क्या है तो सबसे पहले डाइनाइट्रोजन सबसे पहले अगर मैं इस वह बच्चों सबसे पहले अगर मैं इसका अगर में इसके वह बोंडिंग इन इंदाय नाइट्रोजन सबसे पहले यह हमारी किस तरीके से उसको समझें वह बता हो और मेघुमिया उसका इसलिए हम ईजिली और रह सकते हैं तो इसलिए हम करेंगे मैं आपको बताऊंगा अब जैको यहां पर अनेर्जी वह आप जानते हो कि N2 में, total N2 में how many electrons, N2 में 14 electron होते, MOT बनाना मैंने आपको बताया था, BMO और ABMO के बारे में, BMO और ABMO के बारे में मैंने आपको बताया था, अब देखो यहाँ पर, एक यहाँ हो जाएगा 1S, 1S, यहाँ हो जाएगा बच्चो आपका, 1S इस्टार, सिग्मा 1S इस्टार, यह क्या हो जाएगा बच्चो आपका, यहाँ हो जाएगा आपका, सिग्मा 2S, यहाँ हो जाएगा सिग्मा 2S इस्टार, यहाँ क्या हो जाएगा बच्चो आपका, यहाँ हो जाएगा बच्चो आपका, पाई 2PY, ठीक है, या फिर आपका पाई 2PX, और यहाँ क्या हो फाय घ्यूजर्स के बाद कि फाय ला गॉला कि यहाँ पर छाएगा पाई पिजचे स्ट रावाल यह आपकी इस्टार और आपको यह आपका होता है मो कि अपका होता है अब यह जानते होंगी आप काफी अब मैं रिपीटेशन फॉर्मेट में आता जा रहा हूं तो इसलिए आप लोगों को इसको रिवाइस करते चलो आप लोगों को जल्दी समझ में आता जाएगा ठीक है थोड़ा सा रिपीटेशन ज़रूर है आप लोगों के लिए भी तो दिख लेते यहां पर यहां पर दिख लेते हैं इसको ठीक है सबसे पहले नाइटोजिन के बार में जा लेते हैं यहां पर हो गया यहां पर यह कुन से होंगे दोनों के दोनों बी-एमों होंगे और यह दोनों के दोनों क्या होंगे अब देखो यहां पर मैंने ऐसा क्यों बनाया अब यहां पर short form में मैं आपको बता दूँ ठीक है 14 14 या 14 से less electron species होते less अगर electron होंगे तो हमारा यहां तक तो similar रहेगा यहां तक तो similar रहेगा लेकिन पहले कौन सा बनेगा two वाला फिर कितने और orbital वाला one वाला फिर कितने वाला two वाला लेकिन जैसे ही मेरा electron 14 से ज्यादा हो गया तो हमारा क्या बनेगा one two two one यह बात ध्यान खो पहले यहां पर दो variation आते हैं मैटा MOT में अगर 14 से कम electron होए कितने वे 14 से कम electron होए तो हमारा क्या बनेगा two one two one लेकिन अगर 14 से ज्यादा होए तो क्या ठीक है मतलब यहां पर इसको छोड़ दो यह तो आपके similar होते हैं लेकिन difference आपके यहीं पर आएगा इस चीज को निया लखो तो यहां पर आपका आजाएगा two यहां पर आपका आगया one यहां पर दो यहां पर one तो वही चलाए यहां पर दो one मतलब 2121 अगर यहां पर 14 14 से ज़्यादा होते तो सबसे पहले यहां पर एक और बनाते दिन आफ्टर बनाते फिर हम दो और बनाते फिर हम एक और बनाते तो थोड़ा सा बताता जाऊंगा अब इसमें 15 एक फॉटती को किस तरीके से फिलब करेंगे उस चीज़ को समझना है हम लोग यहां पर 14 एक्रोन को किस तरीके से फिलब करेंगे उसके कारे में सोचना है तू देखो फॉर्टिर इन को फिलप करने का था तारीका वान टू थ्री फॉर फाइफ सेक्स सेवन एट नाइन टैन इलेवन टूल थर्टेन फॉर्टेन आप देखो बॉंड ओडर निकालने का तरीका क्या होता है बैच्चों यहां पर बॉंड ओडर एक और दीफोल टू बॉंडिंग इलेक्टरों नंबर ओस नम्मर ओस इलेक्टरों इन भी में माइनस नंहमर आफ इलेक्टर नं ए यофी माइनश नंबर आफ एलेक्टरों इन एविएम अब्यूँ एमव हैं इभई तो नंब्याहाइब लिएड उन मिलेड चेक्रों दो दो औ और यहां पर भी दोनों बीमों के दो दो चार एक डो बीमों में आपके कितने इलेक्ट्रोन हो गया तो यहां पर क्या जाएगा बच्छो आपका थ्री तो नाइट्रोजन के बीच में कितने बोंड रहेंगे आप इसमें से उपर वाला है यहां पर पहले भी बतायाएं आप तो याद हो गया होगा यहां पर यहां पर यहां है को स्मझ में आ गया हुगा यहां पर एक लॉन होता है और पिपर और चिज़ को स्मझें यहां पर प्रॉट वॉटे और की ज onion किमिकली इ memor न इत्रों टेंपरेचर हो जाएगा और ट llamelie यह पोड़ा घया परों किमीकली इन्यEverything हो जाएगा मतलब किसी के साथ reaction नहीं करेगा at room temperature it will be the chemically inert this is a this is a bonding in dinitrogen यह आपके dinitrogen के अंदर bonding phenomena है जो कि आप लोगों को हमेशे ध्यान रखना है मैं dinitrogen की bonding process को आपको बता दिया now अब हम start करते बच्चों यहां पर देखो यहां पर हम चिस तरीके से प्रिपेर करेंगे तो यहां पर देख लेते हैं preparation method of dinitrogen preparation method of method of dinitrogen dinitrogen का preparation method केसे करेंगे बच्चों देखो समझना dinitrogen क्यों बोलते हैं वह आपको आगे समझ में आ जाएगा dinitrogen बोलने का तरीका आपको आगे समझ में मैं आपको बता दूँँगा ठीके अब देखो में इप हमारी नटीन को कुछ में बारे में आपको डिसरे ली बताऊंगा तो सबसे पहला जो में थड़े ठीके बाइबाइब सीअ कि इस प्रेक्शनल डिस्टिलेशन इस अनुप डिस्टिलेशन ओफ अब देखो जनरली आप लोग जानते हो जनरली दी नोट एक एयर में आपका एंटू औरो टू होता है मैंने आपको बताया था एंटू औरो टू मैंने आपको जनरली आपको नहीं अकरेंस में ये वाला अब जाके आप अकरेंस वाला पॉंट देखो अकरेंस ऑफ एंड नाइट्रोजन का अकरेंस कैसे होता है ये वाला पॉंट मैंने लिखा रखा है तो आप लोग उसको देखोगी तो आपको याद आ जाएगा जनरली जनरली इन एयर आप मतलब समझते हैं हम लोग यहां पर ए है हुँ है जनरली है इन एयर इन एयर आख है अ कि एप परसेंट 8% after and do is प्रेजंट ेस प्रेजेंट बार बॉक्त वाध मां आपका हिस उता हैं आप क्या करेंगों हम लोग और कि इसके साहरे पहुत इसके साथ हमारी क्या होती है बहुत सारे क्या सब्सक्राइब होती है मतलब एर को हम जनरली क्या फॉर्मॉला लिखते हैं हमेशा लिख देखते हैं यहां यहां पर बातों को द्यान से समझना बच्चों बातों को द्यान से समझना बच्चों यहां पर सेवा है यहां nitrogen होता है nitrogen का जो आपका boiling point होता है 77 Kelvin और आपका Oxygen का Boiling Point कितना होता है 90 Kelvin ठीक है Boiling Point Boiling Point क्या होता है What is the definition of Boiling Point Boiling Point का Definition क्या होता है बैचो It is a point It is a point It is a Point या फिर हम क्या बोलेंगे या फिर Temperature It is a point या फिर हम क्या बोलेंगे Temperature at which At which At which Liquid form Liquid form And Liquid form And vapor form Vapor form Of Any substance Any substance Co-exist Together Co-exist Together Mतलब यह Actually Dynamic Equilibrium Form में रहते हैं मतलब इस तरीके से होता है कि आपका Liquid form हुआ Liquid form में आपका Vapor form Actually आपका क्या होता है Dynamic Equilibrium Form में रहते हैं H2O Liquid H2O Liquid से H2O Vapor इसका Boiling Point कितना हो जाएगा बच्चो आपका 100 degree Celsius ठीके अब इस चीज को घ्यांदेना अब यह temperature जब तक Rise नहीं होगा अब यह temperature जब तक Rise नहीं होगा जब तक आपका completely convert नहीं आपका हो जाता ठीके तो आपका Temperature आपका अगर अगर आपका Temperature Boiling Point से ज़्यादा कर दिया Boiling Point से ज़्यादा कर दिया इसका मिनिंग क्या होता है It means that It means that That It means that Substance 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 Convert Into Vapor Phase Completely Into Vapor Phase Completely Vapor Phase Completely अब समझोई इस बात को तुम लोगों समझ गए होंगी कि अगर मैंने Water का Water का अगर मुझे Water का Boiling Point 100 degree Celsius होता है 100 degree Celsius में यह दोनों Co-Exist होते अब आपका Completely इसके अंदर चेंज हो जाएगा यह आपिर अगर मैंने इस से ज्यादा Temperature कर दिया तो यह Completely आपका कौन से Phase में होगा Vapor Phase में होगा आपका Completely Vapor Phase में होगा इसा इसा भी बोल सकते तो इस चीज को ध्यान रखो अगर मैंने यहाँ पर अब देखो If we take अब इसमें हमारा Bowling Point कितना है समझना इसमें हमारा Bowling Point कितना है और इसमें हमारा कितना है 90 Kelvin काफी easy है Now If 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 temperature is अब इसके लिए ही बात कर रहे है बच्चों हम यहाँ पर If temperature is 80 Kelvin Temperature को मैंने 80 Kelvin कर दिया Then Then All All nitrogen Is All All nitrogen Will convert Will convert Will convert Into Into Vapor form Vapor form ठीके Or Some amount of impurity Also convert into And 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 Some amount of impurity Some amount of impurity Some amount of Of impurity Impurity को यहाँ पर क्या बोलेंगे Other gases Some amount of impurity इसका बोलिंग पॉइंट नहीं पताए इसमें other gases में कुछ गेस होगा जिसका बोलिंग पॉइंट इससे कम होगा कुछ गेस होगा जिसका बोलिंग पॉइंट जादा होगा To some amount of impurities मतलब कहां से Other gases Other gases Also Will convert into Also will Convert Also will convert Into Convert into Vapor phase Vapor phase Hence Finally हमको हमको यहां से कौन सा into मिलेगा हमको यहां से Impure into हमको यहां से कौन सा into मिलेगा बच्चो Impure into मिलेगा इस बात को थोड़ा धियान से समझे Logically Simply हम इस बात को समझ सकते है कि यहां पर क्या होगा By fractional distillation of air अगर मैं air का fractional distillation करता हूं तो air में 78% आपका क्या होता है into present होता है ठीक है अगर मैं air की बात कर तो 78% into होगा 21% auto होगा और x percent remaining other gases होगे अगर मैंने यहां पर into का bowling point मैंने बोल दिया 77 kelvin है और auto का मैंने बोल दिया 90 kelvin अगर मैंने temperature इससे ज्यादा rise कर दिया temperature जितना बोला गया उससे ज्यादा कर दिया मतलब मैंने temperature 80 kelvin माल लिया तो 80 kelvin पर आपका end to gas 100% आपका vapor phase में convert आपका हो जाएगा इसी को बोलते fractional distillation मतलब part wise distillation करना जिसकी requirement है उसको distill कर देना मतलब वेपर phase में convert करना fractional distillation और और एक होता है बच्चो fractional crystallization यहां पर दो फिनोमेना होता है मैं आपको बता देता हूं यहां पर आपके दो फिनोमेना होते है fractional crystallization और fractional distillation Fractional distillation is depend upon boiling point and fractional crystallization is depend upon melting point ठीक है तो यहां पर मैं बात कर रहो fractional distillation अगर मैं 77 Kelvin से अप कर दो मतलब 80 Kelvin माल लिया तो सारे के सारे N2 मेरी किसमे convert आपके होज हो जाएंगे वेपर phase में और कुछ जो remaining रहेंगे उसमें से कुछ जैसे इसका boiling point N2 से कम होगा और कुछ का बहुत जादा होगा जिसका N2 से कम होगा वह भी आपका वेपर फेज में इसके साथ साथ कनवर्ट आपका हो जाएगा जब इसके साथ साथ आपका वेपर फेज में कनवर्ट हो जाएगा तो इसका मतलब क्या है कि यहां से हमको कुछ amount of impurity क मिलने वाला है बच्चो तो यहां से आपका है ठीक है, फाइनली, फाइनली, वी विल गेट, भी रेट, इंप्यॉरं अटू, हम यहां से कुन सा उटइन करेंगे, क्योंकि सम अमाउंट ऑफ अदर ग्येगी, इसके अंदर प्रजेंट रहेगी, लाइक नॉबल गैसे जनरल यह आपके कौन से होती है प्रसेंस एक दो नॉबल गैस होती है इसके बारे में हम फिर से डिसकस करेंगे फिर से आएगा आपका अब आपको याद हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट पॉइंट पर आप हम चलते हैं कि लैब प्रप्रेशन मेथड हम द है व्यश्क प्रप्रेशन में यहां पर हमारा क्या होगा है वाइप बढ़ेशन में तो यहां पर आपका यहां पर आपका एंच 4Cat जब आपका एंच 4N2 के साथ रिएक्षन करेगा तो यहां पर क्य होगा डबल डिस्प्रेस्मेंट रियक्षन करवा दो डबल डिस्प्रेस्मेंट December आपके डबल डिस्प्लेस्मेंट रियक्शन है जिसको हम क्या बोलते एक्सचेंज ओफ आयन अब देखो जनरली ध्या लगना जब भी हम किसी कि किसी भी compound को, जब भी हम किसी भी compound को temperature दे देते हैं, तो या तो उसमें से H2O निकल जाता है, जो temperature से sensitive होता है, या तो H2O निकल जाएगा, या तो ammonia बाहर निकल जाएगी, या तो कुछ न कुछ आपके gas बाहर निकल जाएगी, तो देख लेते हैं यहाँ पर, अब मैं अनो, यहाँ पर समझ ना, यह वाला, अगर मैं अनह4, अनो2 को, अगर मैं thermally decompose करूँगा, thermally decompose, तो सबसे पहले तोडने में, गरम करने पर आपका water molecule बाहर निकलता है, तो यहाँ से कितने आपके water molecule बाहर निकलने के tendency रख लें, यहाँ पर H4 है, यहाँ पर O2 है, तो कितने water molecule यहाँ से बाहर निकलेंगे, दो water molecule आपके बाहर निकलेंगे, और साथ में आपका क्या बन जाएगा, N2 gas, तो यह तो था आपका पहला तरीका, लेब में, और भी तरीके हैं, बच्चों, यहाँ पर, और second method है, by ammonium diacromate, second method है, by ammonium diacromate, by ammonium diacromate, ठीक है, by ammonium diacromate, अब दोगो, ammonium diacromate, अब diacromate का formula क्या होता है, बच्चों, ध्यान रख लो, CR2-072-, I will ask, मैं पूछूंगा, मैं पूछूंगा, as a question, as a question मैं यह पक्का पूछने वाला हूँ, CR2-07 का structure क्या होगा, तो structure भी ध्यान रखो, CR2-07 का आपका structure क्या होगा, यहाँ पर आपका, यहाँ पर आपका CR2-07 का structure होता है, कुछ ऐसा, यह मैं पक्का पूछने वाला हूँ, अभी के exam में, तो यह आपको ध्यान रखना है, 100%, I will ask, I will ask, 100%, 100% में यह exam में दूँगा अभी, ठीक है, तो आपको 2-3 बार इसकी practice कर लेनी है, 2-3 बार इस चीज़ की practice कर लो, ठीक है, अब देखो, अब इन दोनों की combination से हमारा क्या बनेगा बच्चो, इन दोनों की combination से बनेगा हमारा NH4, twice, CR2, O7, अब फिर मैं क्या कर रहाँ, thermally decompose कर रहाँ, thermally decompose करूँगा, तो सबसे पहले, water molecule को बाहर निकाल दूँगा, तो यहां से मैंने एक water molecule बाहर निकाल दिया, यहां से मैंने कितने water molecule बाहर निकाल दे, देखो, यहां पर आठ है, यहां पर आठ है, ammonium decromate, तो यहां पर आपकी कितने हैं, ammonium decromate, तो यहां पर मेरे आठ है, तो आठ मेंसे मैंने H2O बाहर निकाल दिया, ठीक है, H2O बाहर निकाल दिया, कितने, आमोनियम डेक्रोमेट, तो यहां पर दो है, तो यहां पर मैंने 4 H2O बाहर निकाल दिया, चार H2O बाहर निकाल दिया, तो आठ तो आठ तो है, H आपके बाहर निकल गए, चार आपके ऑक्सिजन बाहर निकल गए, यहां पर आठ एच बाहर निकल गए, और चार ऑक्सिजन बाहर निकल गए, बचे कितने ऑक्सिजन, बचे आपके तीन ऑक्सिजन, तीन ऑक्सिजन कौ कौन सा होंगे लगा यहां पर क्या हो जाएगा इस तरीके से हम यहां पर निकstar प्यों मिकाते हैं थटे हमारी स्क्राइब विग हमारा होता है था यहां पर हमारा है तो यहां पर सम ध्यान से समझो. Na N3 Na N3 और Ban3 Ban3, मतलब Barium Agide और यहां पर Barium Agide कर दिया यह और Sodium Agide. इसको जब मैं Thermally Decompose करूँगा तो हमारा N2 Gase Optimist हो जाएगा N2 Gase हो जाएगा साथ में Na Metal निका जाएगा. यह लोग आपके आपके एजर मेटल बाहर निकलेंगे यह आपके एजर मेटल बाहर निकलेंगे ठीक है और हमारा यहाँ से एक कॉशन बनता है आपको इस्ट्रॉचर ओजाइड बनाना है कॉशन Draw the structure of Agide आपको Agide का structure बनाना है Agide IVN का आप लोगों को structure बनाना है This is a homework question तो इसका Louis.Structure बनाना है क्या बनाना है? Louis.Structure यह अगर आप लोग hand-to-hand करते रहे लगए तु आप लोगों को कोई भी concept में तकलीफ महीं आने वाली है, अगर आप ने इसको hint to hint करते गई तो, अगला देख लेते मैं बच्चों यहां पर अगला preparation method, अगला preparation method खतम हो गया बच्चों हमारा, preparation method नहीं व्हाला, लेकिन यहां पर बहुत सारे और भी preparation method में यहां पर बता में चोड़ा सकता हूं, लेकिन सबसे पहले हम समय लेते हैं, यहां पर फिजिकल प्रापरटी.Darkano, अब देखो, फिजिकल प्रापर्टी में क्या होता है, क्या आपको एट्मस्ट्यर में अट्म स्थेयर में एक लिए यह दिख रहा है नहीं दिख रहा है तो इसका मतलब N2 क्या होता है colorless होता है क्या उसकी smell मिलती है आपको नहीं मिलती ना that is what orderless colorless and orderless खुद ही सुचू ना atmosphere में आपका N2 कितना होता है 78% होता है लेकिन नहीं आता है smell तो बतला atmosphere में जो एंटू है ना atmosphere में जो एंटू होगा या फिर आपका colorless होगा उसका ना कोई color दिखता है तो वह आपका orderless भी होता है और क्या होता है ठीक है और little pungent smell होता है little little बिल्कुल little जो आपका प्योर आएगा little pungent smell तो यहां पर समझ लेना यहां पर बता देता हूं में आगला टोपी physical property of N2 देखना यहां पर physical property of N2 physical property of physical properties of N2 N2 का physical property क्या होगा बच्चों N2 का physical property पहला हमारा है यह आपका क्या होता है colorless होता है colorless होता है orderless होता है ठीक है orderless का मतलब very little very little pungent smell very little pungent smell वो भी किसका आएगा प्योर का आएगा वो भी किसका आएगा प्योर वाले का आएगा very little pungent smell ठीक है ठीक है N2 gas is lighter than water N2 gas is lighter than air lighter than air air से ज्यादा lighter होता है क्यों क्यों क्योंकि N2 का जो vapor density of N2 is 14 but air का जो vapor density होता है vapor density of air कितना होता है बच्चा आपका 14.5 वेपर density of air कितना हो जाता है बच्चा आपका 14.5 ठीक है यह चीजह आपको ध्यान रखनी है ठीक है इसको ध्यान रखो free state में N2 आपको easily obtain नहीं होगा बच्चा फ्री इस्टेट में it is not occur हमको इसको फ्री इस्टेट में हम इसको अकर नहीं कर सकते हैं to N2 in free state free state is not occur is not occurable हम लोग इसको अकर नहीं कर सकते हैं इस बात को ध्यान रखना इस बात को ध्यान रखना हम लोग इसको अकर नहीं कर सकते यह बात तो point वाली है जो आपको ध्यान रखनी है हाँ इस से related questions में लोगा इस lecture से related questions में लोगा अब उसको समझते जहाना है next chemical properties of chemical properties of di nitrogen di nitrogen की chemical properties समझ लेते बच्चों हमको इसकी reactions को जानना होता है chemical properties में हमको इसको जानना होता है reactions को और कल हम इससे related questions को देखेंगे इससे related questions को देखना है बच्चों उससे related में आपको पहले से ही बताता जाओंगा कि उससे related हमको questions को देखने ठीके ना तो इससे related questions को देखने और एक fractional distillation से मैं आपको पहले से पहले बताता जाओंगा ठीके तो यहां पर आपको समझ बागिए इस related questions कलमें दाए रखूंगा तो इस point को याद रखना चाहिए आप लोगों को chemical property of di nitrogen की chemical property सबसे पहले रियक्षन विद मेटल रियक्षन विद मेटल अब मेटल के साथ यह कैसे रियक्षन करेगा ठीक है तो समझ ना मेटल प्लस नाट्रोजन इसका example क्या है बच्चो लीथियम की रियक्षन अगर मैंने अन्टू के साथ कराई तो क्या बनेगा बटा लीथियम आपका 3-, एंटू नाट्रोजन नाट्रइड के ऊपर 3- होता है तो यहां पर आपका 3- हो जाएगा ठीक है यह आपका हो जाएगा और देखो इसके बाद अगर मैंने आम जी की reaction N2 के साथ करा दिया तो आपका क्या बन जाएगा यहां पर बन जाएगा आपका Magnesium Magnesium 3 and 2 Magnesium Nytrid बन जाएगा यहां पर क्या बन जाएगा Magnesium नैट्राइड आपका बन जाएगा और अगर मैंने देखो यहां आपका काम है यहां पर ध्यान से समना लीथियुम प्लस-1 होता है एं-3- होता है देखो मैं इसको बना लिया इसी तरीके से प्लस टो होता है एंघ होता है ये इधर गया ये अधर गया तरद और कि इसको बना लिया ता यह फे या जाय होता सोभी इंटरी माइनस दे जै इस dt अप्रेंस बिट्विन इंट थिर्ण आजये नाइट्राइड आपका क्या होता है बच्चो उसको समझो नाइट्राइड आपका होता है N3- और अजायड आपका क्या होता है बच्चो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है N3-1 यह आपका होता है इस तरीके से आपका होता है यहाँ पर यहां पर आपका किसका फॉर्मेशन होता है एक और में ले सकता हूं अगर में केल्शियम के रिएक्षिन के साथ करबाद हो तो यहां पर क्या बनेगा जो कि आप लोगों कर जो करें हमारा यहां पर शुर्णब। रिएक्षिन उन leisure तो देख लेएं कोरा कैमिकल प्रोपर्टीमा अगला प्रोपर्टी है हमारा यहां पर बच्चो रिएक्षिन कॉप्षिन के क्शेएख छूप्षिन का जते सेकंड रियेक्शन वीद नॉन मेटल अब नॉन मेटल क्या क्या होते बच्चो समझ लेना अब नानाई इत्रोजन की रियेक्शन हम नॉन मेटल के साथ तो इसका सबसे पहला और बहतरीन इक्जामपल ही मैं आपको बता रहा हूँ हैबर्स प्रोसेस क्या हैबर्स प्रोसेस तो हैबर्स प्रोसेस इसका सबसे बहुतरीन एक्जामपल है हैबर्स प्रोसेस हैबर्स प्रोसेस में क्या होता है बच्चो जो एंडू होता है वह एच्टू के साथ रिएक्शन करकी क्या बना लेता है एंडू आपका एंडू आपक हड़ा है एक्जोस्ट के साथ रaprèsक्शन बड़ा लेता है ठीक है अग्जोस्थरा मिक्रакशन होता है उसे से डात का आपको कफी अच्छे से ध्यान रखना है, यह आपका F.E. और M.O. होता है, इस बात का काफी अच्छे से ध्यान रखना है, ठीके? इस बात का आप लोगों को काफी अच्छे से ध्यान रखना है, यह आपका F.E. और M.O. होता है, ठीके? अब देखो, यहाँ पर F.E. जो होता है, वो आप पर यह आपका प्रोमोटर होता है अब एक्टुली इस रियक्शन को हम मैंली कहां पढ़े पढ़ेंगे ठीक है इस रियक्शन को मैंली हम डिस्क्राइब करेंगे Manly Described Manly Described In Described In Formation Of Ammonia या पिर Preparation Method Of Ammonia Formation Of Ammonia या पिर क्या बोल सकते हैं Preparation Method Of Ammonia में Manly Describe करूँगा उसका सबसे important reaction है Preparation Method Of Ammonia Preparation Method Of Ammonia ठीके तो Manly आप लोगो को यहाँ पर सबसे important है इस reaction को समझने के लिए आप लोगो कुछ equilibrium का concept आप लोगो को आना चाहिए ली चट्रेलर प्रिंसिपल अगर आपको ली चट्रेलर प्रिंसिपल आता है तो आप इस reaction को easily define कर सकते हूँ काफी easy reaction है है अगला दे देखते बच्चों यहां पर नेक्स प्रोसेस देखते हैं बच्चों यहां पर हम लोग नेक्स प्रोसेस है हमारा कुछ सा नेक्स हमारा जो प्रोसेस है है वर प्रोसेस यहां पर नोन मेटर एक्चों के साथ reaction किया यह बात ध्यान रखो तो यहां पर जो नोन डालने वाली बात है important बात वो मैं बात करता हूँ N2 आपका S-2 मतलब यह आपका मतलब sulfur नोन मेटर के साथ reaction नहीं करेगा sulfur नोन मेटर के साथ reaction इस बात को ध्यान रखना है काफी easy है काफी simple है इन दो बार करोगे तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाएगर ठीक है अगला देखते है convention reaction अगला इसका third property convention reaction को समझ लेते है convention reaction क्या होता है बच्चों तो मैं आप लोगों को बताता हूँ यहाँ पर third convention reaction convention reaction क्या होता है बच्चों आप जख से समझ ना बच्चों convention reaction always always happen in presence of air मतलब O2 O2 के presence में ही आपका convention reaction proceed करता है ठीक है ना तो convention reaction reaction convention reaction always proceed always proceed in presence of in presence of O2 अब देखो N2 की reaction में ने O2 के साथ कराई तो highly exotherm highly highly exothermी की reaction होगी तो आपका NO बनेगा highly exothermी की होगी तो क्या बन जाएगा बच्चों यहाँ पर NO बन जाएगा ठीक है NO बन जाएगा highly exothermी की reaction reaction को balance आप खुद से भी कर सकते हो then after यह तुरंत आपका O2 के साथ reaction करके क्या बना लेगा NO2 बना लेगा NO2 बना लेगा ठीक है उसके बाद आपका क्या बनेगा बच्चों आपका NO2 अब इस पॉइंट से आपको क्या समझने को मिल रहा है बहुत सभी बात है इस पॉइंट से आप लोगों को क्या समझने को मिल रहा है तो इस पॉइंट से हम लोगों को यहां पर यह समझने को मिल रहा है कि यहां पर NO2 बन रहा है और यहां पर NO2 बनेगा इस इस पर रियक्षन सबसे पहले NO2 अगर O2 के साथ रियक्षन करेगा तो NO बनाएगा ठीक है NO का नाम क्यों होता है? Natric Acid Natric Oxide की होगा बच्चो आपका Nitric aukside अब यहां पर इसका नाम क्यों रहाओ इस नाम हो गा का definition किस तरीके से होता है इस चीज से आप लोगों को समझ में आ जाएगा ठीक है इस चीज़ से आप लोगों को समझ में आ जाएगा आप लोगों को पड़ाया था मैंने एन्वार्मेंटल केमिस्ट्री में जो आपका गेस होता है मतलब आपका गेस होता है एरो प्लेन वो बनाता है और जो लेयर से उपर वो डिपलेट करने का काम करता है तो वही सब फिनोमेना यह वहां पर देखोगे तो यह रियक्शन भी वहां पर आपको देखने को पक्का मिलेगे ठीक है आप इसको देख लीजिए एक बार कर लिए नेक्स्ट इसको रिवर्सिल कर देतें पात को ठीक है नेक्स्ट रियक्शन में आपको बता देता हूँ बच्छी यहां पर रियेक्शन भी क्मपांट के साथ भी बिचार बिचार किस तरीके से रियेक्शन करेगा उसको समझ लेते हैं है है इस बात को समझो हाँ लिएक्शन कर रेक्शनि तो इस के सबसे चे सबसे रिएक्शन थे हैं तो देख लेते हлю है कर दो यहां पर सी daran हो …… हम दोखिव थिख यहां फ रिशियन ऌर बाइड कर दोgypt Ciao केलशियम कारबाइड की रियक्शन जैसे ही मैंने करवा दिया N2 के साथ, तो यहां पर क्या बना लेगा, यहां पर आपका CACN2, इसका नाम होता है केलशियम सीनेमाइड, क्या होता है इसका नाम, केलशियम सीनेमाइड, केलशियम सीनेमाइड बना लेगा यह, ठीके, यह आप यहां पर C N 2 दो अलग अलग है देखो C N 2 करेंगे तो साइनाइड होगा साइनाइड में यह भी दो होगा यहां पर केवल और केवल एंड दो है तो यह अलग है इसका स्ट्रक्चर देखना चाहते हो तो इसका स्ट्रक्चर होगा बच्चो कुछ इस तरीके से आपका C 2N लगा दिये इसके ओपर कर आया, तो यहां से क्या तो आपका आमोनिया नचायाएगा और साथ में आपका bnская, और यहां पर शोडियम सायनाइड यहां पर क्या तो आपका आपको समझ में आगया किस तरीके से यहां पर आपको बनेगा रियक्शन को आप लोग रीड मारो रीड मारो रीड मारो वैसे भी मैं आपको याद करवा दूगा वैसे भी मैं आपको याद आपका रियक्शन को सा है बच्चो अगला रियक्शन जो यह आपका कंपॉंड के साथ दिखाएगा वह कुण सा होगा बच्चो मैं आपको बता देता हूं अब देखो यहां पर कि Aluminium Oxide आपका नायट्रोजन के साथ रियक्शन करेंगा तो अलुमिनियम नैट्रािड बनाएगा और इसका हैड्रॉलाइसिस करेंगे तो क्या बन जाएगा अमोनिया मैंने बताया था नैट्राइड का लिशन इसका है इकिक करने अजब है नाइट्रोजन साइकल आपको जाना तो nitrogen cycle कैसे होगा बच्छो इसका आप लोगों को उसी points को अच्छे से समझना है nitrogen cycle आपका कैसे होगा सबसे पहले nitrogen cycle कैसे होगा N2 की reaction आपने O2 के साथ करवा दी तो आपका क्या बना बच्छो अनो बना ठीक है अब NO की reaction O2 के साथ करवा दी balance नहीं है balance आपको करना है balance आपको करना है तो क्या बना NO2 बना अब मैंने इसको acidic media में डाला क्या डाला acidic media अब देखो acidic media में यह क्या होगा बटा disproportionate मतलब यह plus 4 वाला है तो यह plus 4 वाला acidic media में hydrolysis होके मतलब acidic media में hydrolysis होके मतलब acidic media में hydrolysis होके क्या बना लेगा बच्चो यह एक तो आपका NO3 माइनस बना लेगा जो कि आप पर oxygen level का है एक आपका लोगर बना लेगा जो कि आपका خpersonal oxygen carbon नमबर का हैं आपका पुल का कर दोखोंग क्या्यों करा क्या हुआ है बच्चो यहां पर हुआ यहां पर reduction हो रहा है, तो इस ट्रैप की reaction को हम बोलते हैं Disproporationation Jamie Disproporationation reaction, जो कि आपको कहां पढ़ाए रही होगी physical में, Redox nama के chapter में Redox reaction की नाम के chapter में आपको पढ़ाए गया होगा, तो यहाँ पर Disproporationation आपका reaction है यहाँ पर आपको कहां एक कौन सा reaction है बच्चो, disproportionation reaction, इस बात को ध्यान से समझो, कि आपका जो middle वाले oxidation नमबर होते हैं, मतलब आपके ध्यान से समझना, nitrogen का minus 3 से लेके प्लस 5 के, जितने भी बीच वाले होंगे, जितने भी बीच वाले होंगे, वो सारे के सारे आपके क्या कर जाएंगे, बच्चो, disproportionate, plus and minus 3 में, या फिर उपर नीचे वाले लेवर में, देखो, मतलब यह आपका उपर नीचे, देखो, यहाँ पर प्लस 4 बीच का है, तो यह प्लस 5 वाला NO 3 minus बना लिया, और प्लस 3 वाला NO 2 minus बना लिया, तो यह इस तरीके से बीच में आपका disproportionate हो जाता है, इस बात को, पॉर्ट्ट को ध्यान रहो, इसको बोलते हैं, हम disproportionately reaction, आप यहाँ से क्या होता है बच्छो जहां से यह आपका आपका fertilizer में जाएगा, जहां से आपका fertilizer में जाएगा, ओर यहांnen पर आपकाечение बैक्टेरिया आपका इसक को फटिलाइस करेगा इस पर काम करेगा और यह आपको soil मी जाएगा ठीक है soil निए के बाद आपड़ो को पता ही कि कि आपको किसमें सोल्ट होगा ऑन किसमें कवेट होगा ऑमोनियम सॉल्ट में चैर अट करेगा ठीक है ammonium salt में convert होगा और जब यह आपका ammonium salt में convert होगा जब यह आपका किस में convert होगा बच्चो ammonium salt में तो क्या हो जाएगा बच्चो यहाँ पर अब ammonium salt में convert हो गया और ammonium salt से फिर क्या होगा बच्चो यहाँ पर यहाँ से denitrification होगा यहां से आपका क्या होगा बच्चो दीनाइट्रिफिकेशन यहां से आपका होगा दीनाइट्रिफिकेशन अब दीनाइट्रिफिकेशन वर्ड का मतलब समझो या फिरनाइट्रिफिकेशन तो यहां से यहां तक का जो प्रोसेस था, वो आपका नैट्रिफिकेशन था, यहां से यहां तक का जो आपका प्रोसेस था, वो आपका क्या था बच्चो, नैट्रिफिकेशन, तो बात को समझना, यहां से यहां तक का जो आपका प्रोसेस था, वो आपका क्या था बच्चो, नायैट्रिफिकेशन होगा है तक विलाज कल साथ नायैट्रीफिकेशन होगा सब्सक्राइब क्या होगा क 강ुक्र को समझत fautel ने आपमोंनिया भी बन सकता और एंटो निट करेगा तो नेट्रोजें में करेंगे तॉ तू अगर आपकी यह घंगे टूतकर इस के प्र पर किसलेगा इस प्रेड बत और किस्टारिशल्ण्प sesat कि आमोनिफिकेशन यहां पर यह बनाएगा तो इस पर कभी-कभी आपका डार्रिक्ट भी बनता है तो उसको भी डार्रिक्ट भी आपका डार्रिक्ट भी आमोनिया बन जाता है Ammonification और Ammonification के बाद जब आपके Nitrification होगा तो यह आपका सबसे पहले किस में Convert होगा बच्चों वह आपस NO2 में अब NO2 के बाद फिर किस में Convert होगा Denitrification में NO2 के बाद आपका Convert होगा N2O N2O में Convert होगा और N2O में Convert होने के बाद यह किसमे कनवर्ट होगा बच्चो आपका एंड टू में देखो इस तरीके से आपका डिनाइट्रिफिकेशन भी चलेगा तो यह पूरा का पूरा आपका नैट्रोजन साइकल है जो कि आपके अर्थ पर होता रहता है इस पॉइंट को आप कर Hills को दिखंगी में हों तो आप लोगो को डियान रखने को दिखंगे जो दिखंगे तब है अप रियान दिख़्एंद कोंड magaz दरुक्प का चा किस तेदेच का हम आप लोगों को वायां आप चल ने आप लोगों को आप अच्छे समझ में आगया होगा नेट्रोजन साइकल ठीक है अब मैं यूजर से रिलेटिट भी कुश्चन आप लोगों को करवाने वाला हूं ठीक है उसकी चिंता आप लोग मत करो ठीक है अब देखो उसके बाद क्या है अगला को अगला जो रियक्षन ह ग्षे बच्चों हमारा क्या है एंट टू की रियक्षन अ अगर मैं ने अगर मैं ने जहां से सबन् Manufact abd तो आपको सी यू बनता है और क्या बनता है और साथ में ह2 निकलता है यह बात आप लोगों को घ्याँ अब यहां पर Cu आपका कौन से oxidation state में, बिटा, प्लस 2 में, और N क्या है, बिटा, आपका minus 3 में, Cu का क्या हो रहा है, बच्छो, Cu आपका 0 में है, तो Cu आपका क्या कर रहा है, एलेक्ट्रोन को gain कर रहा है, तो Cu क्या हो रहा है, पोजिटिव, इसका आपका हो रहा है, reduction, इसका आपका हो रहा है, reduction, और इसका क्या हो रहा है, बच्छो, आप लोग समझ सकते हो, इसका आपका हो रहा है, oxidation, this is a redox, this is a redox reaction, this is the redox reaction, यह एक टैप की कौन से reaction है, बच्छो, redox reaction है, यह एक टैप की कौन से reaction है, बच्छो, आप लोगों की, Redox Reaction जो आपको समझनी है जो आपको समझनी है ये एक टैप की क्या है बच्चो Redox Reaction ने ठीक है इसको आप लोगों को अच्छे से करना है अब हम देख लेते हैं Use of N2 Use of N2 N2 का Use कहां कहां होता है बच्चो काफी अच्छी काफी simple है और काफी आसान है N2 का आपका Use कहां कहां होता है उस चीज़ को समझना पड़ेगा ठीक है A is a nitrogen fertilizer ठीक है पहला क्या है बच्चो A is a nitrogen fertilizer A is a nitrogen fertilizer nitrogen fertilizer fertilizer like like ammonium like ammonium like ammonium nitrate ammonium nitrite like like NH4 hold twice SO4 इंसम को बनाने में and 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 can2 cacn2 formation में तो इंसम में यह आपका काम आता है इंसम में यह आपका काम आता है बैटा यह question में बहुत ही भरपूर तरीके से करना है प्रेक्टिस करना है प्रेक्टिस जितना करोगे उतना ज्यादा इस नौन रियक्टिव गेस and 2 इस नौन रियक्टिव गेस इट मेंस इसको हम क्या होते है इनर्ड गेस इनर्ड गेस इनर्ड गेस मतलब क्यों क्योंकि इसमें क्या होता है बच्चो due to the high bone dissociation energy due to the high bone dissociation energy अब high bone dissociation energy होने की वज़े से यह आपका नौन रियक्टिव है और नौन रियक्टिव होने की वज़े से यह क्या होगा बच्चो अगर यह high bone dissociation energy है तो आपका non-reactive gas होने की वज़े से आपका क्या होगा उस चीज़ को आपको समझना है तो अगर यह आपका into non-reactive gas है due to the high bone dissociation energy इसका formula भी आप लोगों का ऐसा बनता है आपको समझ पारे होंगे यहां पर पीपाई पीपाई bonding होगी और यहां पर भी आपका पीपाई पीपाई bonding होगी तो यह non-reactive gas है high bone dissociation energy की वज़े से so use in so use in create innate medium innate medium को create करने काम आएगा किस काम में आएगा बच्चो innate medium को यह आपके create करने के काम में आएगा ठीके यहां पर third point क्या है liquid and to use to preserve use to preserve food stuff food stuff को preserve करने के आपके काम में आता है यह आपके किस काम आता है बच्चो preserve करने के काम में आता है यह आपके यहां पर किस काम आता है बच्चो food stuff के preserve करने के काम में आता है ठीके तो इस तरीके से धियान रखना है यह point ठीक है काफी easy है काफी simple है now अब हम चलते हैं ammonia पर अगला जो हमारा compound है वो कौन सा है ammonia तो ammonia को समझते हैं अच्छे से अच्छे से ammonia को समझते हैं हम लोग बच्छो तो देख लेते हैं यहां पर यह पहला हमारा complete हुआ अगला ammonia ammonia को complete करते हैं काफी अच्छे से ठीक है ना ammonia क्या होता है बच्छो सबसे पहले ammonia तो NH3 NH3 ammonia सबसे पहले इसमें क्या पढ़ेंगे बच्छों bonding इन गया पढ़ेंगे bonding की अब ammonia में मुझे bonding को समझना है तो ammonia का structure कैसा होता है structure और geometry दोनों इसके अलग-अलग होते हैं दोनों इसके क्या होते बच्चो अलग-अलग होते हैं समझते हैं बच्चो देखो यहां पर यह आपका यहां पर एक लोन पेर और यह तीनों के तीनों आपस में क्या है बच्चो आपके बॉन पेर अगर इसका में आपको बताया था अब मैंने फोर निकाल लिया तो यहां पर क्या हो जाएगा इसका क्या हो जाएगा हैविडाइशन क्या हो जाएगा बच्चो इसका हैविडाइशन हो जाएगा SP3 SP3 इसका hybridization है तो इसका मतलब देखो SP3 hybridization का मतलब क्या बनता है बच्छो आपका यहां पर आपका यहां पर आपकी geometry क्या बनती है बच्छो Geometry आपकी बंगती है Tetra Hydral Geometry आपकी क्या बंगती है बच्चो Tetra Hydral Tetra Hydral Geometry का Bond Angle होता है 109 degree 28 minute लेकिन यहाँ पर क्या है एक Loan Pair है एक Loan Pair की वज़े से क्या होगा Due to the Single Loan Pair Due to the Single Loan Pair Single Loan Pair Bond Angle will be reduced Bond Angle Will Reduce Will Reduce By 2.5 degree Reduce by Angle 2.5 degree अब यहाँ पर एक Loan Pair है अगर 2 Loan Pair होगा तो 5 degree तक Reduce कर जाएगा 3 Loan Pair होगा तो 7.5 degree तक Reduce कर जाएगा तो यहाँ पर एक Loan Pair है तो 2.5 degree तक Reduce कर गया आपको समझ में आगया होगा किस तरीक से यहां पर मॉर्ड इंगल कौन समझें इन दोनों के बीच का एंगल इन दोनों के बीच के इंगल नहीं होता है इन दोनों के बीच के एंगल को हम लोग नहीं होता लोड प्यर और पहिअ कि बीच नहीं बोलते है रोग एंगल तो बॉल सेवन्हें दिग्री को और ग्राइंगल क् stalिद शूर्द एक ये आपका हो गया बच्छो ऊछ आम्ों आर्ट के बारे में ना नेट्स अब हम समझते बोन्डिंग कर नहीं आपको बता दिया तुच्छ है तो अप्रिपरेशन मेंतर देख लेते हैं तो अमोंिया का इसिक तो second, preparation method of ammonia, preparation method of ammonia, यहां से second हटा रेते हैं, ठीक है, ammonia, ammonia का preparation method, ठीक है, ammonia को हम किस तरीके से prepare करेंगे, तो सबसे simple process है, heating of salt, salt को heat करके, मतलब कौन से heating of ammonium salt, heating of ammonium salt, heating of ammonium salt, मतलब ammonium salt को अगर मैं heat करूँगा, तो आपको क्या बन जाएगा बच्चो, ammonia बन जाएगा, Ammonium salt का मतलब NH4 NH4 का salt किसका salt? NH4 का salt इसको हमको heat करना है इसके heating करने से हमको क्या बन जाएगा बच्चो आपका आपका ammonia बन जाएगा तो सबसे पहले इसमें सबसे पहला reaction है बच्चो कि अगर मैंने समझो अगर मैंने यहाँ पर Metal Hydroxide मैंने ले लिया NH4 NH4 twice SO4 NH4 twice SO4 मैंने ले लिया तो यहाँ पर क्या होगा सबसे पहले यह एक दूसरे को replace करेंगे double displacement reaction तो यहाँ पर क्या हो जाएगा NH4 OH बन जाएगा और क्या बन जाएगा NA2 SO4 अगर मैं इसको heat करूँगा आप तो क्या बन जाएगा NH3 आपका बहार निकलेगा और साथ में water भी आपका बहार निकलेगा तो आप simply हर reaction को कैसे भी ना कैसे करके NH4 OH में convert कर दो ठीक है तो आपका maximum reaction halfly salt आपकी हो जाएगी या फिर एक और तरीका है बच्चो इसको ammonia को prepare करने का आपको बताता हूं समझने वाली बात है ammonia को easily prepare कर सकते है NH2 CO NH2 यह आप लोग जानते होंगे इसको बोलते हैं हम लोग क्या यूरिया विचारा और गिनिक केमिस्ट्री का स्टार्ट बच्चो यहीं से हुआ था यह नहीं होता तो और गिनिक केमिस्ट्री का होती वोलर इतना डिस्कवर करी नहीं पता ना वोलर विचारा कुछ और को टेस्ट करके बाहर निका जाता तो इसी की वज़े से सब हुआ है आप लिएक्शन जब मैं आपका किसके साथ करा दू बच्चो जब मैं इसकी रिएक्शन आप लोगों के हीट करूंगा तो हीट करने पर आपसे पर पता पढ़ रहा है कि CO2 निकाल दो CO2 निकाल दिया है हट्टू ओ निकल गया एच्टू ओ निकल गया है अब अक्सिजन चलते हैं निकलेगा अब बचे जिए हट्ट ऑफ यहां पर यहां पर आपका बन जाएगा ने च पर यहां पर आपको क्या बन जाएगा ट्वाइस एनस्त्री यहां पर आपको क्या बन जाएगा ट्वाइस एनस्त्री तो समझ मा गया इस तरीके से यहां पर हम लोग अमोनिया को फॉर्म कर सकते हैं यहां पर देखो अमोनिया को फॉर्म कर दिया तो यह एक मेथड़े जनरल अब इसके बाद में एक और में समझ लेते बच्चों कि यहां पर कि मेटल नाइट्राइड मेटल नाइट्राइड मेटल नाइट्राइड को जब भी में वाटर के साथ रिएक्शन करूंगा तो अमोनिया गेस निकलेगी सिमिलर मैंने लिखवाय था मेटल फोस्वाइड एक्स्ट्रा लिख लो मेटल फोस्वाइड की रियक्शन अगर मैंने ह2O के साथ कराया तो क्या निकलेगी फोस्फिन गेस निकलेगी यह मैंने पहले भी पढ़ाया हुआ है अब आपको समझ में आ जाएगा जैसे मेटल नाइ एक्षन के साथ करवा दी में नीचना के साथ कर्वा दी मैंने हड्राइज और साथ में आंपका आम्मोंया गेस निकल जाए-गा-उड हलगा-णे नीचना को सब्सक्करें काफिर सिंपल में थड़े काफिर सिंपल तरीका है आप लोगों को अगर एक ख़रोगे तो आप लोगों को याद भी हो जाएगा अब देखो इन दिस टाइप ओफ अब कि क्या होगा यहां से जो अमोनिया हम को मिलेगा obtain ammonia obtain ammonia from this reaction from this reaction it contain it contain little amount of water little amount of water यह आपका क्या contain करता है बच्चो little amount of water this will be dehydrated by of this will be this will be this will be dehydrated by dehydrated by CEO इसको किस se dehydrated कर देते बच्छों हम लोग CEO से अब ऐसा क्यों आप एक हो लाइन समयाँ इस तो यहां से हमारा सबसे पहला कुश्चन बनता है कि यह से हमारा सबसे पहला कुश्चन होता है लेकिन H2SO4 और P2O5 से Dehydrated Kito नहीं होता तो लिख लेते हैं बच्चों के ट्रिटम में इसको इसको याद रखना है आपको हमेशा अच्छा कोशन है समझना है आपको question important question है बच्चों समझते हैं Ammonia will be dehydrated by Ammonia will be dehydrated by Ammonia will be dehydrated by Dehydrated by Ammonia will be dehydrated by CAO but cannot be dehydrated by cannot be dehydrated by cannot be dehydrated by cannot be dehydrated by H2SO4 and P2O5 why this is a question this is a question big question अब आपको समझना है इसका solution समझो solution समझो Ammonia is basic in nature Ammonia is Ammonia is Ammonia is basic in nature basic in nature so as we know that so as we know that as we know that as we know that base plus base no reaction acid plus acid no reaction no reaction base plus acid reaction will be proceed reaction will be proceed अब इस बात को ध्यान रखो यहां पर क्या होगा बच्चों Ammonia basic nature का है तो और यहां पर CAO भी क्या है Ammonia आपका basic nature का है और CAO भी आपका basic nature का है तो यहां पर here here no reaction will occur will be occurred no reaction will be occurred only dehydration only CAO CAO dehydrated dehydrated Ammonia but अगर मैंने यहां पर H2SO4 के साथ reaction करवा दिया तो यहां पर यह क्या है बच्चों base है और यह क्या है acid है तो जब यहां पर reaction होगा तो Ammonium sulfate बन जाएगा तो यहां पर क्या होगा here reaction will occur here reaction will occur reaction will be occurred occurred H2SO4 remove H2SO4 will remove will remove VARP dehydrated will remove H2O molecule H2O molecule but but it it will also react with it will but H2SO4 also H2SO4 will also react with this we will also react with ammonia react with ammonia and form and form ammonium sulfate which दियानक को अब और शचन करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा तीनों के तीनों आपके डियाइडरेटिंग एजएंट पर इस चीज़ को आप लोगों को समझना है काफी एजी है ठीके नेक्स अब आम टोपिक पर यहां पर आप लोगों को समझ में आ गया होगा इस रिएक्शन से रिलेटेट पॉंट अब देख लेते हैं अगला पॉंट कि अगला पॉंट मतलब खुछ कुछ गन से पैसे की जो में बार-बार बार बार रिपट करूबगा तो आप लोगों को समझ में आता जाएगा धीरे देh गहाई हैं अगला है बडशाइज है फॉर्थ और कि घिटा पर यहाँ तरिगा तो यहां पर क्या बनेगा, 2N-S3 बनेगा, तो यहां पर क्या होगा वच्चो आमोनिया, यहां पर अब हमको लीच अटिलियर पिंसिपल का यूज करना पड़ेगा ठीक है तो यहां पर मैं आपको बता देता हूं इसका मैं आपको शॉटकुट ट्रिक भी बता बता देता हूं नहीं तो लोंग कंसेप्ट जानना हो तो वो मुझे पूछ भी सकते हैं अगर जब भी यहां पर किसे निकालते हैं य precisa यह इएल्यंगे से यह चारसा शॉट नेगेटिंव गई आगेए देर्टी है जैसे गंडेंगे वियू रिजाये सेंपोर था wa temper canım की है बोल का होगा हिंदूस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड मतलब क्या हो जाएगा बच्चो हाई प्रेशर हाई प्रेशर एंड लो टेंपरेचर हाई प्रेशर हेंड लो टेंपरेचर इस फैवरेबल कंडिशन बस ऐसे ध्यान रखो एक डिल्टा एंजी नेगेटिव हो तो आपका HPLT होता है हिंदुस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड नहीं तो अगर इसका रीजन जाना है पर्टिकुलर रीजन तो रीजन समझ लेते हैं बच्चों अब हम अगर मैंने टेंपड्रिचर को इंक्रीज किया इफ रीएकशन आप यहीं से समझना इफ रीएक्शन इस एड़ हैएफ रीएक्शन आब थे अधाने यहां पर डिटा यहां पर बाघर न आपका उघारीगतिव क्या है बच्चो खुट नेगेटिव और बाहर भी क्या सश्क्त उट सब्सक्रान ऑब merch आपका डिए नए colors इन अब आपका क्या हो जाएगा प्च्छ पॉसिटीव वेल्यू हो जाएगा अब नेगेटिव नेगेटिव जब आपका पॉसिटीव वेल्यू हो जाएगा अब देखो अगर मैं यहां से टेंपरेचर को राइस करूगा अगर मैंने यहां पर टेंपरेचर को बढ़ाया तो यहां पर जो एड होने वाला है वो पहले की कमपेरिजन में कम एड होगा इफ वी इंक्रीज न तेमप्रेचर थेन, यहां अगर मैं तेमप्रेचेर को बढऄंगा तो अदेटीव पार्व यहां kan intéressant तो लोग K की वेल्यू आपकी कम होगी मतलब reaction कहा जाएगी backward direction में reaction कहा जाएगी बच्चो आपके backward direction में लेकिन अगर मैं temperature को decrease करूँगा तो लोग K की value similarly increase होगी और reaction कहा जाएगी forward direction में इस point को ध्यान रखो इस point को ध्यान रखो कि यह तो हमारा पहला condition किसके लिए आगया temperature के लिए यह तो हमारा पहला condition किसके लिए आगया temperature के लिए temperature के लिए मैंने निकाल दे यहाँ पर low temperature होना चाहिए मुझे forward मतलब maximum amount में ammonia बनाना है for for formation of ammonia in maximum amount ammonia in maximum amount अगर maximum amount में मुझे ammonia बनाना है तो ठीक है तो हमको forward लेकी जाना पड़ेगा और forward लेकी जाएंगे तो अब हम समझते बच्छो next temperature का मैंने बता दिया अब यहां पर pressure का क्या relationship है तो pressure की बारे में समझ देते हैं प्रेशर क्या होगा बच्छो अब प्रेशर तो प्रेशर के बारे में समझते हैं ठीक है अब देखो यहां पर अब देखो यहां पर अगर मैं प्रेशर को समझाना चाहूं तो प्रेशर को मैं वोल्यूम के टम में समझाता हूं देखो समझते हैं यहां पर मैंने पिश्टन पिश्टन लिया पिश्टन लिया तो क्या होगा बच्चों यहां पर समझते देख पिश्टन लिया अगर मैं इसको पिश्टन को नीचे ले जाओंगा तो आपका क्या हो जाएगा वॉल्यूम कम होगा वॉल्यूम कम होगा तो इसका मतलब आपका प्रेशर राइस होगा आप आपका क्या होगा बच्चो प्रेशर राइज होगा इसका मतलब आपका क्या होगा वोल्यूम कम होगा यहां पर आपका वोल्यूम क्या होगा और वोल्यूम कम होगा इसका मतलब क्या होगा प्रेशर आपका क्या होगा राइज होगा अब यहां पर अगर आपका प्रेशर रा कौंगाницаόइश आ यहिक्षन वॉन तो ॉडिक्रीज दपरीशन रियक्षनyouraría ट्रीक्षा इक्विलिब्रिमद की देख दिंख द्हां चाहेगा अगर आपकी प्रेशनटों डिक्रीज तो अचाहेगा तो एक्विलिब्रिम की स्युट जो ही होगा जहां जहां पर आपके number of mole कम होगे. Equilibrium की shifting आपकी कहा होगे? जहां पर आपके number of mole कम होगे. तो shifting of equilibrium. तो आपका मतलब कि क्या होगा? Reaction will move. Reaction will move. That direction. That direction in which in which number of mole is less. जहां पर आपके number of mole कम होगे. तो आप देख सकते होगे, यहां पर number of mole कम है, तो reaction will move toward forward direction. मतलब, जब मैंने pressure को rise किया, जब मैंने pressure को बढ़ाया, तो क्या हुआ? अपका अपने आप volume कम हुआ. और volume कम हुआ, इसका मतलब क्या हुआ? volume कम हुआ, इसका मतलब आपका mole बढ़ा. volume कम हुआ, इसका मतलब आपका क्या बढ़ा बढ़ा? mole बढ़ा. mole आपका बढ़ गया, तो equilibrium want to decrease the pressure. equilibrium pressure को decrease करेगा, और pressure को decrease करने के लिए, उसको उसी direction में जाना पढ़ाईगा, जहां पर आपके number of mole कम होगे. तो इस part को काफी अच्छे से आप हो standards करो, यह आपको बताया गया होगा, लिई चटेलेर प्रिंसिपल में तो इस चीज को आप लोग समझो, लिई चotherap का concept है, काफी अच्छे से आप लोगो को बताया गया होगा, तो reaction को आगे की और move कराने के लिए, आप देखो यहां पर यहां पर हम एफी एज़ क्या लेंगे और उख लेंगे और प्रोमोटर प्रोमोटर की बात क्या होते हैं फिच एनहांस दो हग गाइजए अगें हरु इसको यह हम क्या बोलते बच्चों प्रोमोटर बोलते बात क्लियर है बात के यह तो हमारा अमोनिया के प्रिक्रेशन मेथड़ के बारे में जो कि मैंने काफी जादा highly level पर explain किया है आप लोग इसको काफी अच्छे से पढ़ भी सकते हो समझ भी सकते हो ठीक है अब मैं आप लोग कल इससे related questions भी करवाँगा तो उसके लिए be careful आप लोग पढ़ के रखना ठीक है अब देखो actually इसका physical property जालने थे physical property जालने थे अब देखो physical properties क्या होगा बच्छो इसका पहला physical property होगा यह आपका colorless gas होता है colorless gas होता है लेकि orderless नहीं होता है यह आपका as a pungent smell इसका क्या होता है पंचेंट smell होता है बहुती खराब smell होता है बहुती खराब smell होता है I hope कि आप अगर लेबरेटरी में आए तो मैं आपको बता हूँगा लेब में मैं आप लोगों को बता सकता हूँ कि इसका स्मेल कैसा होता है ठीक है अब देखो अगर मैं बात करूँ इसकी बैसिक करेक्टर ऑफ अमोनिया बैसिक करेक्टर ऑफ अमोनिया का बैसिक करेक्टर दो तरीके से एक्वस मेडियम में लिन हम लोग दिन डिफैंड किया एक्वस फेज में मतलब यहां एक्वस मेडियम में इसको अफिर एसे भी लिख सकते NH3 aqueous अब यहाँ पर NH4 OH की reaction अगर मैंने करवाई किसके साथ यहाँ पर NH4 plus बनेगा ions और OH minus ion निकलेंगे तो यहाँ पर actually अब यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर फेज में NH3 आपका क्या दिखाएगा basic character और यह basic character दिखाएगा due to the due to the availability of lawn pair availability of lawn pair lawn pair की availability होने की वज़े से यहाँ पर यहाँ आपका basic character दिखाएगा लेकिन यहाँ पर removal of OH minus होने की वज़े से यहाँ पर basic character आपका दिखाएगा बहुत यह अच्छी बात है बहुत यह अच्छा reaction है तो actually यहाँ पर अगर aqueous medium होता है litmus test litmus test अब यहाँ पर यह आपका litmus test दिखाएगा तो litmus test में क्या होगा blue color blue color is convert into blue color is convert into na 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 red color red litmus paper red litmus paper is convert into blue litmus paper ठीक है तो litmus paper test आपका कुन दिखाएगा बच्छों aqueous phase litmus test आपका कुन दिखाएगा aqueous phase वाला gas वाला कभी आपका litmus test नहीं दिखाएगा इस बात को आपको ध्यान रखना है ठीक है इस बात को आप लोगों को अच्छे से ध्यान रखना है और काफी simple है काफी easy है ठीक है ना तो यहाँ तक तो था हमारा इसका कुन सा physical property अब हम समझते बच्चों इसकी chemical property तो chemical property काफी जादा important है chemical property इसकी काफी जादा important है तो देख लेते हैं chemical property of ammonia तो सबसे पहले यहाँ पर इसके याल रख लेना बच्चों यह वाला बहुत ही जादा important reason है बच्चों chemical properties of ammonia ammonia का chemical property क्या होगा बच्चों देखो इसका पहला reaction है बच्चों यह मैंने कराया अभी CO2 की NS3 के साथ तो यहाँ पर redox reaction होती है N2 0 होता है Cu भी आपका 0 फर्म होता है आपको मैंने अभी अभी कराया ऐसा ही लिखवाय था अब ध्यान रहेगा reactions आपको reactions को जितना आप लोग मगब करोगे उतना फाइदा अब देखो NH3 NH3 का अगर CL2 अगर मैं Limited CL2 के साथ कराऊंगा Limited CL2 के साथ कराऊंगा तो यहाँ पर क्या होगा तो यहाँ पर आपका Limited CL2 के साथ reaction कराऊंगा या फिर limited CL2 के साथ कराऊंगा एक्वस का हाँ हाँ limited CL2 के साथ कराऊंगा तो यहाँ पर क्या बन जाएगा यहाँ पर HCL कर दो या फिर limited CL2 के साथ कराऊंगा तो NH4CL बन जाएगा क्या बन जाएगा NH4CL मतलब आपका ऐसा नहीं बनेगा कुछ अलग compound बन जाएगा ठीक है लेकिन अगर NH3 की reaction में excess amount of CL2 के साथ कराऊंगा तो वो सारे के सारे हैच को बाहर निकाल देगा क्या मना लेगा NCl3 ये थोड़ा ध्यान लखो ये थोड़ा major problem में थोड़ा से related आप लोग questions को ध्यान लखो ध्यान लखो ammonia का अगर में limited amount में CL2 का reaction कराऊंगा तो NH3 हमारे पास बची ही नहीं है reaction करने के लिए NH3 तो higher amount में आपके पास लेकिन CL2 तो limited amount में तो CL2 किसी एक के साथ ही reaction कर पाएगा सब के साथ नहीं कर पाएगा लेकिन यहां पर axis amount में होने की वज़े से प्रॉब्लम समझ में आई सारी के सारे ह को बाहर निकाल लेगा तो इस पॉइंट को थोड़ा सा ध्यार रखें आप लोग ठिक है अगला पॉइंट ही जैसा कि मैंने आपको बताया था हेलाइड में कि अगर मेंने अगर मेंने अगर मैंने Ammonia की Reaction किस के साथ कराई अई-डीन के साथ कराई तो यह क्या बना लेगा Ammonate का मतलब क्या होगा बच्चो Ni3 6-Ns3 यह मने करवाय था और Ammonate का जब मैं Heat करूँगा तो यहां पर N2-Gase और HI बना लेगा और साथ में NH4-IB बना लेगा यहां पर बहुत सारे रिएक्शन है जो कि आपको एक साथ ध्यान रखने बहुत इम्पोर्टेंट अपने रहा तो कुछ द्यान नहीं है सबसे इम्पोर्टेंट है बच्चों यहां पर सी यू एस फॉर पहले कुन से क्लर का होता है ब्लू कलर का होता है और इसकी रिएक्शन आमोनिया के साथ कराने से हमारा क्या बनता है कोपर Co-Pers Ammonium Salt अब मैं आप लोगों को Homework देना है इस्टार्ट करूंगा इसका EN नमबर करना है EN नमबर निकालना है CU का Oxidation नमबर निकालना है और इसका IOPSC नेम लिखना है इसका IOPSC नेम लिखना है और इसका Hybridization बताना है यह इसका काम है आप लोगों के हमवा के हमवा कोशन ठीक है तो यहां पर यह बनाएगा आम्मोनियम व्रूट जो कि पहले की कंपेरीजन में डीप ब्लू कलर का हो जाएगा डीप ब्लू कलर का आपको क्या बना लेगा compound बना ले लेगा this is a complex salt तो ध्यान रखना यह अमोनिया की पहला टेश्ट थे बच्चो आप लोगों को इसका क्या जाज रखना है यह नमबर सब कुछ बताना है ठीक है अगला देख लेते बच्चो हम अगला रियक्शन इससे रिलेटेड अगला रियक्शन आप देखो अगला रियक्शन है बच्चो जैसे ही मैंने जडन इसका मतलब आपका क्या होगा इसा भी लिखा हुआ मिल सकता है कि जडन यहां पर इसम्पली क्या हो जाएगा बच्चो आप लोग समझ सकते हो यहां पर आपका Simply Displacement होगा Displacement होगा तो क्या बनेगा NH4 CL और यहां पर क्या बन जाएगा JL OH का All- क्या reaction थी बच्चो Displacement reaction क्या reaction थी Displacement reaction और displacement reaction थी यह आपकी और इसका कौन सा कलर का PPT होगा बच्चो White color कौन से कलर का PPT होगा White color का PPT यह सब चीजे आपको अभी से ध्यान रखने हैं, वाइट कलर का PPT होगा, कोई से कलर का PPT होगा बच्चों, यहाँ पर यह आपका, वाइट कलर का PPT होगा, अगला देख लेते हैं थर्ड रियक्शन, CRNO3 THRIES, इसकी रियक्शन अगर मैंने NH4OH, मतलब क्या? अमोनियम एक्वस के साथ, मतलब एक्वस मेडिया में आपका अमोनिया गेसे, इसके साथ जब मैंने इसकी रियक्शन कराई, तो हमारा क्या बनेगा बच्चों, CROH का होल THRIES बनेगा, डबल डिस्पेस्मेंट रियक्शन और आपका क्या बन जाएगा? NH4NO3, NH4NO3, इसके बारे में मैं आप से बाद में डिस्कस करूँगा, बहुत ज्यादा, इसके बारे में मैं आपको बाद में डिस्कस करूँगा, सवाचार मुझे है, यहां से हमारा क्या होगा? NH4NO3 होगा, CROH का होल THRIES, और यहां पर क्या हो जाएगा बच्छो आपका green color का बन जाएगा यहाँ पर क्या बन जाएगा green color का आपका बन जाएगा कौन से color का हो जाएगा बच्छो यह आपका green color का आपका compound आपका form होगा ठीक है थाड के बाद आपका हो जाएगा बच्चों यहाँ पर फोर्थ वाला मैं आपको बताता हूँ फोर्थ रियक्शन क्या है बच्चों फोर्थ रियक्शन ध्यान रखना हमेशा CR प्लस 3 always green color CR प्लस 3 का हमेशा कौन सा होता है बच्चों green color होता है ठीक है अब देखो अगला कौन सा है बच्चों CD-SO4 CD-SO4 की reaction NH4-OH मतलब aqueous ammonia में कर दिया जाए इसकी reaction अगर मैंने aqueous ammonia में कर दिया तो यहाँ पर क्या बन जाएगा CD-OH का hold twice CD-OH का hold twice और यहाँ पर आपका बन जाएगा NH4-SO4 तो यहाँ पर भी क्या हुआ displacement reaction तीनों में कौन सी reaction होई बच्चों displacement reaction जो कि आपको जानना है तीनों में आपकी displacement reaction हुई ठीक है displacement reaction हुई लेकिन जब मैंने इसकी reaction में H2S के साथ करवाई इसकी reaction मैंने किसके साथ करवाई बच्चों H2S के साथ करवाई दो मिनिट थोड़ा सा problem है I hope सुक्या आपको समझ में आया होगा इसमें displacement reaction नहीं होगा बच्चों इसमें सोरी इसमें displacement reaction नहीं होगा इसमें होगा बच्चों CD NH3 यहां पर 4 यहां पर क्या जाएगा SO4 यहां पर CD NS34 SO4 आपका हो जाएगा और यह आपका हो जाएगा colorless यह आपका क्या होगा बच्चों colorless होगा और colorless होने के बाद जैसे ही इसमें H2S provide करेंगे तो यहां पर CDS जो कि आपके कौन से color का हो जाएगा बच्चों black color का यह reaction अभी आपको मैं दियता हूं कि आपको क्या होगा इसका नाम लिखना है और साथ में आपको यह नंवर निकलनाए और साथ में आपको यह नंवर ? een इस नंवर और और 5 आपको नीकलना से भी आपको निखन US नंवर आपको Benny अगला क्या होगा बच्चो अगला reaction समझ लेते हैं यहां पर AGCL वाला समझ लेते हैं तो फिफ्ट रियक्शन देखो बच्चो AGX की reaction AGX यहां पर chlorine, bromine, iodine हो सकता है but not but not fluorine but not fluorine नहीं होगा ठीक है अगर इसकी reaction मैंने NH4OH के साथ करवा दी तो क्या होगा बच्चो, NH4OH के साथ करवा है तो यहां पर आपका AGNO3 बन जाएगा, AGNH3 twice इसका आपको effective atomic number निकालना है और यहां पर आपका आजाएगा X- यहां पर आपको क्या आजाएगा X- that is called what, tolerance reagent इसको क्या बलेंगे, tolerance reagent इसको हम क्या बलेंगे बच्चो, tolerance reagent यहां पर यह आपका tolerance reagent बन जाएगा, जिसका बच्चो organic compound में काफी widely use है इसका आपका organic compound में, organic compounds में आपका काफी widely इसका use होता है, काफी widely इसका use होता है, यह मैं आप लोग बताने वाला हूँ, तो अभी से ही तयार रहो इसके लिए, ठीके, तो यहां पर यहां पर यह बनेगा, आपको इस complex का नाम लिखना है, इस complex का भी आपको क्या लिखना है, IUPAC ने, और साथ में आपको क्या निकालना है, AN number, और साथ में आपका oxidation number of CMI, ठीके, यह भी आपको निकालना है, ठीके न, और साथ में आपको secondary valency, और as well as primary valency, यह भी आपको निकालना है, यह भी आपको ये तो था आपका इस से रिलेटेड कॉसिंस ठीक है अभी मैं 5th reaction जोकि बहुत ही ज्यादा इंपोरेंट है जोकि आपका क्या है बच्चों बहुत ही ज्यादा इंपोरेंट है ठीक है तो तो सिक्प्रेश्ष्ण समझ लेतें बच्चों सिफ्थ रियक्शन, देख लेते हैं, आप देखो, हीजी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी-जी I2 और यहां पर किया बन गया, और साथ में क्या निकल जाएगा ? कै सीएल, अग State Why iकस क्एसयेक्शन मैंने कै आइए के साथ करा दी, एक्सपमीडिय्या बार-बार-बार कैा के साथ करा रहा हूँ. तो इस बार, यहां पर क्या बन जाएगा ? Complex salt फिर आपको इसका क्या लिखना है बच्चों आईयू, P-A-C num, आपको क्या लिखना है, P-A-C num, E-N number निकाल ला है और primary valence निकाल नहीं है secondary valence निकाल नहीं है यह आपका बन जाएगा K2 HGi4 ठीक है यह आपका बन जाएगा इसका जो common name होता है बच्चो वो क्या होता है नेसलर रिएजेंट, common name क्या होता है बच्चो इसका, नेसलर रिएजेंट, नेसलर रिएजेंट, इसका जो common name होता है, वो क्या होता है, नेसलर रिएजेंट होता है, अब मैं क्या करूँगा बच्चो, नेसलर रिएजेंट की रिएक्शन, ammonia medium में, ammonia के साथ, ammonia के साथ, नेसलर of milan base iodide of milan base जिसका formula क्या होगा OHG HG NH2 अब बाहर क्या हो जाएगा बच्चों यहां पर यहां पर हो जाएगा I minus plus और यहां पर H2O यहां पर यहीं एडवांस ने आप लोगा पूछा गया कोशन है और यह कौन से कलर का होगा ब्राउन कलर का ब्राउन कलर का compound होगा ठीक है यह आपको ध्यान अखना है यह वाला reaction काफी जाद है क्यों इंपोर्टेंट क्यों नहीं है यह आपको आगी जाएगे बहुत ज़्यादा पता पड़ेगा और यह आमोनिया को टेस्ट करने के काफी जादा काम आता है अगर आपसे पूछा जाए कि हाव कैनाई टेस्ट आमोनिया तो आप लोग क्या लिखो कि K2, HG, I4 is the best method of testing of ammonia, best method, nothing else, best method for testing of ammonia, I hope so कि आभी तक आपको समझ में आ गया होगा, काफी simple है, कैसे कैसे करना है, कैसे कैसे नहीं करना, reaction, चलो, ठीक है, आप हम समझते है बच्चों, इसकी use, इसके use क्या क्या है बच्चों, देख लेते, as a nitrogen fertilizer, use, use as nitrogen fertilizer, nitrogen fertilizer के form में इसका आपका use होगा बच्चों, जैसा कि आपको मैं पहले मैंने N2 में लिखा है, दूसरा use, salt के detection में, salt detection, salt detection में NH4OH का होता है, use, जैसे किस-किस के detection में होता है, बच्चों, इसका use आपके, आपको बता है, मैंने CU plus 2 का detection क्या था, CUSO4 को, लेके, और किसका मैंने detection क्या था, यहाँ पर, JN plus 2 का क्या था, JN plus 2 का क्या था, और मैंने किसका detection क्या, उसको दर्खो, आज ही मैंने लिखा है, CR plus 2 का करा है detection, उसके बाkan CD plus 2 का, इन सबका detection कर सकते हैं हम इससे, NH4OHK की salt से, NH4OHK के salt से हम इस सबका detection कर सकते हैं, थाड़ जो मेठ़़ इसका, hydrogen formation, hydrogen formation, hydrogen को form करने के काम में आता है बच्चों, hydrogen को form करने के काम में आता है बच्चों, ठीके, और fourth जो इसका use है, preparation of explosive preparation method of preparation method of explosive explosive को prepare करने के लिए आपके काम आता है ठीके तो इस तरीके से हमारा यहाँ पर आज के क्लास में ammonia का जो भी था हमारा detailed concept वो भी clear हुआ I hope so कि आपको यह ammonia के बारे में अच्छे समझ में आगया हुआ अगर आपने ammonia को अच्छे से कर लिया है तो कल हम N2 और ammonia से related काफी अच्छे अच्छे को question लेकर आने वाने तो I hope कि फिर आपको समझ में आ जाएगा so thanks for watching this और आप reaction का practice करते रही है